नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से एक ही यूज़र नेम और पासवर्ड लेकर पूरे ऑल इंडिया के किसी भी प्रदेश की सर्विस को आप किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल इंडिया में जितनी भी सर्विस प्रयोग की जाती है सारी सर्विसें इस में मौजूद हैं। बात करेंगे आज हम इसी के बारे में। तो सबसे पहले हमको यहाँ गूगल क्रोम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद वहाँ लिखना है meri pehchan dot G O V dot in, इस पर ओके कर देना। ओके करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। दोस्तों इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस पेज पे आसानी से आ सकते हैं। इस तरीके का इंटरफेस खुलने के बाद यहाँ पे आपको देखिए नीचे जाने के बाद एक ऑप्शन दिख रहा है रजिस्टर नाउ, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है साइन फॉर ई प्रमाण। यहाँ पे देखिए आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल डाल, नंबर डालने के बाद यहाँ पे जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से डालने के बाद आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे गिवन नेम मांग रहा है, यहाँ पे आपको अपना फुल नेम ऐड कर देना है। फुल नेम ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको एक यूज़र नेम बना लेना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे पासवर्ड आपका रहेगा, फॉर एग्जांपल आलोक नाम है आपका तो A L O K at the rate one two three इस टाइप का कुछ डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म वही पासवर्ड डाल दीजिएगा। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे देखिए जेंडर लिखा हुआ, आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर, जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे डेट लिखा हुआ है, यहाँ पे मंथ सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे ईयर। उसके बाद यहाँ पे एक पर्सनल मैसेज, कोई भी आप एक पर्सनल मैसेज अपने हिसाब से यहाँ पे टाइप करके इसको एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन वाले ऑप्शन पे इस पर टिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक कर, करते हैं तो आपके सामने लॉगिन वाला पेज ओपन होके आएगा। तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लॉगिन विथ ई प्रमाण, इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक जैसे करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपका यूज़र नेम और पासवर्ड से इसको साइन इन करना है, या तो आप यहाँ पे मोबाइल नंबर से भी इसको लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ अदर वाले ऑप्शन है, तो हम यहाँ पे आप मोबाइल नंबर से इसको लॉगिन करेंगे। लॉगिन यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ I accept वाले यहाँ टर्म एंड कंडीशन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ हेलो, जिनके नाम से आप बनाए हैं वो लिखा हुआ, उनका डेट ऑफ बर्थ है, मोबाइल नंबर। अब यहाँ यूज़र डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। देखिए दो ऑप्शन दिख रहा है, यूज़र डैशबोर्ड कंप्लीट केवाईसी, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आपके सामने देखिए यहाँ पे पूरी जितनी भी सर्विस है सब लाइव कर दी गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे नीचे जाएंगे तो बहुत सारी सर्विस है आपको दिखने में, पूरे ऑल ओवर इंडिया में इस्तेमाल होने वाली सारी सर्विसें इस पे मौजूद है। आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑल सर्विस लिखा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे सर्विस ग्रुप लिखा हुआ। अब बात करते हैं कि हम स्टेट वाइज जानेंगे कि जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वहाँ पे उसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि हमारे स्टेट में इस समय प्रेजेंट टाइम में कौन कौन सी सर्विसेज चलती हैं, तो यहाँ पे आप नीचे जाके अपना स्टेट चूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करें, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बिहार स्टेट सर्विस के लिए। इस पे आपको यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने बिहार स्टेट की जितनी भी सर्विसेज इस समय लाइव चल रही हैं सारी आपके सामने आ जाएंगी। इस तरीके से आप यहाँ पे जितनी सर्विसें हैं सबका भरपूर लाभ उठा सकते हैं एक ही ID पासवर्ड के साथ। आपको मात्र एक ही ID पासवर्ड याद रखना होगा। उसी ID पासवर्ड से आप पूरे ऑल ओवर इंडिया में स्कीम जितनी भी स्कीमें चल रही हैं इसमें सारी वेबसाइट का वो यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ से उसका फ़ायदा उठा उठा सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।